Rajasthan में बेकाबू होते कोरोना संक्रमण को काबू करने के लिए सरकार ने प्रदेश भर में पाबंदियां लागू कर दी है। वहीं कोरोना हॉटस्पॉट बन चुके Jaipur में भी सरकार की सख्ती का व्यापक असर नजर आया है। इस दौरान शहर के प्रमुख बाजार जहां 8 बजे से पहले ही बंद हो गए, वहीं 11 बजे तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम को चालू रखा गया, जिसकी वजह से रात 11 बजे तक शहर की सड़कों पर हलचल नजर आई। लेकिन 11 बजे बाद शहर की सड़कों पर सन्नाटा पसर गया। सरकार की सख्ती के बाद Jaipur में जहां चारदीवारी की प्रमुख बाजारें साढ़े सात बजे से ही बंद होना शुरू हो गई, वहीं बाहरी क्षेत्र में भी व्यापारियों ने सरकार के फैसले का पालन किया। वैशाली नगर, मालवीय नगर, मानसरोवर के साथ विद्याधर नगर में भी आठ बजने तक सभी बाजारों को बंद कर दिया। हालांकि इस दौरान कुछ लोगों द्वारा अपने प्रतिष्ठान बंद नहीं किए, जहां पुलिस प्रशासन ने पहुंचकर कानूनी कार्रवाई की और सख्ती के साथ जुर्माना भी वसूला। इस पर कोर्ट कोतवाली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 24 से अधिक दुकानदारों और लोगों के चालान काटे। वहीं चेतावनी भी दी कि आगे ला, आगे लापरवाही बरतने पर गिरफ्तार किया जाएगा। कुछ दुकानदारों ने आनन फानन में अपनी दुकानें निर्धारित वक्त से पहले ही बंद कर दी, जब कुछ पुलिस कार्रवाई से बचने के लिए कोरोना गाइडलाइन फॉलो करते नजर आए। हालांकि पुलिस प्रशासन की कार्रवाई का कुछ व्यापारियों ने विरोध भी किया। उनका कहना था कि पहले ही बाजार मंदा चल रहा है, ऐसे में बेवजह पुलिस प्रशासन द्वारा व्यापारियों को परेशान किया जा रहा है, जिसकी वजह से अब ग्राहक भी दुकानों पर आने से कतरा रहे हैं।